हेलो प्यारे बच्चों, मैं सुधा स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल Tayari Online में। आज के इस video में बच्चों हम के विक्रम सिंह की यात्रा वृतांत को पढ़ने वाले हैं। शीर्षक का नाम है कल्लू कुम्हार की उनाकोटी। यह लिया गया है कक्षा नौवीं के हिंदी पाठ्यपुस्तक संचयन भाग एक से। बच्चों, शीर्षक बहुत ही अटपटा सा है, कल्लू कुम्हार की उनाकोटी। उनाकोटी शब्द का अर्थ क्या होता है? देखिए बच्चों, उनाकोटी, उनाकोटी शब्द का अर्थ होता है एक करोड़ से एक कम। चलिए मैं इसे यहाँ पर लिख देती हूँ ताकि ये जो है वो आपको हमेशा याद रहे। उनाकोटी यानी एक करोड़ से एक कम। कोई भी वस्तु एक करोड़ से एक कम है तो उसे हम कहेंगे उनाकोटी। ठीक है बच्चों, तो यह आपको याद रहेगा। चलिए आज के इस video में हम इस शीर्षक का सारांश देखते हैं। इस पाठ में लेखक ने अपनी त्रिपुरा यात्रा का वर्णन किया है। बच्चों, त्रिपुरा, त्रिपुरा के बारे में भी आपको बता दें तो त्रिपुरा जो है वह उत्तर पूर्वी, ध्यान रखिएगा, त्रिपुरा उत्तर पूर्वी सीमा पर स्थित भारत का एक तीसरा सबसे छोटा राज्य है और त्रिपुरा की राजधानी अगरतला है, जिसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। लेखक कहते हैं कि इन्होंने त्रिपुरा के व्यक्तियों, धर्मों, दार्शनिक स्थलों आदि का वर्णन किया है। यह पाठ हमें छोटे से त्रिपुरा राज्य के बारे में कई जानकारियां देता है। अब क्या-क्या जानकारियां हमें मिलने वाली है वह देखते हैं। लेखक कहते हैं कि वह सूर्योदय के समय उठते हैं, चाय और अखबार लेकर सुबह का आनंद लेते हैं। एक दिन लेखक की नींद बिजलियां चमकने और बादलों के गर्जना की कानफोड़ू आवाज़ से खुली। कानफोड़ू आवाज़ तो समझते ही होंगे बच्चों, इतना तेज आवाज़ जिसको सुनने से ऐसा महसूस होता है जैसे हमारी कानें फट गई हों। तो इतनी तेज आवाज़ को सुनना हम पसंद नहीं करते, तो ऐसे आवाज़ को क्या कहा गया यहाँ पर? कानफोड़ू आवाज़, यानी जिसको सुनने से कान फटने लगता है। और यह आवाज़ किसकी थी? बिजलियों के चमकने की। इस दृश्य ने उन्हें दिसंबर 1999 की घटना, जब वह ऑन the road शीर्षक की टीवी श्रृंखला बनाने के सिलसिले में त्रिपुरा की राजधानी अगरतला की यात्रा पर गए थे, की याद दिला दी थी। तो यह किसकी याद दिला दी थी उन्हें बच्चों? 1999 में जब वह त्रिपुरा की राजधानी अगरतला की यात्रा पर गए थे।
क्यों गए थे? तो यह देखिए, उस यात्रा का मुख्य उद्देश्य था त्रिपुरा की राष्ट्रीय राजमार्ग 44 से यात्रा करने और राज्य के विकास संबंधी गतिविधियों के बारे में जानकारी देना। तो यह मुख्य उद्देश्य था त्रिपुरा की यात्रा पर जाने का। आगे लेखक बताते हैं कि त्रिपुरा राज्य की जनसंख्या 34% है, जो काफ़ी ऊंची है। यह राज्य बांग्लादेश से तीन तरफ से घिरा है और एक तरफ से भारत के दो राज्य मिजोरम और असम से सटे हैं। तो बच्चों, जो त्रिपुरा है वह बांग्लादेश से तीन तरफ से घिरा हुआ है और भारत के दो राज्य से भारत के दो राज्यों से सटा हुआ है। वो दो राज्य कौन-कौन से हैं? तो वो है आपका मिजोरम और असम। आप हमें कमेंट करके मिजोरम की राजधानी और असम की राजधानी का नाम बताएं। लेखक बता रहे हैं कि सोनूपुरा, बेलोनिया, सबरूम, कैलाश शहर त्रिपुरा के महत्वपूर्ण शहर हैं जो बांग्लादेश से करीब है। अगरतला भी सीमा चौकी से दो किलोमीटर दूर है। अगरतला की जो सीमा है वह बांग्लादेश की सीमा से केवल दो किलोमीटर की दूरी पर ही है। बांग्लादेश, असम, पश्चिम बंगाल के क्षेत्रों से लोगों की भारी आवक से यहाँ की जनसंख्या को असंतुलित कर दिया गया, जो त्रिपुरा में आदिवासी असंतोष की मुख्य वजह है। तो यहाँ पे आदिवासी असंतोष की मुख्य वजह क्या है बच्चों? लेखक ने किसे मुख्य वजह बताया है? तो देखिए, लेखक कहते हैं कि त्रिपुरा जो है वह बांग्लादेश से सटा हुआ है, जिस वजह से आसपास के जो प्रवासी हैं यानी जो दूसरे देश के लोग हैं वह आकर के त्रिपुरा में बस रहे हैं, जिस वजह से वहाँ के जो निवासी हैं वह क्या है, बहुत ही परेशान है। असंतोष शब्द का अर्थ होता है बच्चों अप्रसन्नता, यानी जिस वजह से वहाँ के जो आदिवासी हैं वो क्या है, अप्रसन्न हैं, दुखी हैं। पहले तीन दिनों में लेखक ने अगरतला और उसके नज़दीक स्थित जगहों की शूटिंग की। उज्जयंत महल अगरतला का मुख्य महल है, जिसमें अब वहाँ की राज्य विधानसभा बैठती है। तो लेखक उज्जयंत महल के बारे में बता रहे हैं, यह महल जो है वह अगरतला का मुख्य महल है, जहाँ राज्य विधानसभा बैठती है। बच्चों, राज्य विधानसभा किसे कहते हैं? तो जैसे देखिए, विधानसभा या आप कह सकते हैं वैधानिक सभा। तो भारत के विभिन्न राज्यों में जो निचला सदन होता है उसे कहते हैं राज्य विधानसभा।
आगे लेखक बताते हैं कि त्रिपुरा में बाहरी लोगों के आने से समस्या पैदा हुई है और इस समस्या से जो वहाँ के आदिवासी हैं, जो वहाँ के निवासी हैं, वो बहुत ही अप्रसन्न हैं। इसके साथ यह भी कहते हैं कि यह राज्य बहुधार्मिक समाज का उदाहरण भी बन गया है, यानी बाहरी लोगों के आने से यहाँ बहुत सारे धर्म के लोग जो हैं वह रहने लगे हैं। त्रिपुरा में 19 अनुसूचित जनजातियों और विश्व के चार बड़े धर्मों का प्रतिनिधित्व मौजूद है। ध्यान रखिएगा, कितनी अनुसूचित जनजाति हैं? 19 और विश्व के चार धर्मों का प्रतिनिधित्व जो है वह मौजूद है कहाँ? त्रिपुरा में। अगरतला के बाद लेखक टिलियामपुर कस्बा पहुंचे, जो एक विशाल गांव है। यहाँ लेखक की मुलाकात हेमंत कुमार जमातिया से हुई, जिन्हें उन्नीस सौ छियानवे में संगीत नाटक अकादमी द्वारा पुरस्कृत किया जा चुका है। अब देखिए, जब लेखक त्रिपुरा गए, त्रिपुरा की राजधानी अगरतला गए, उसके बाद वो पहुंचे टिलियामुरा। कहाँ पहुंचे बच्चों? टिलियामुरा कस्बा। और यह एक बहुत बड़ा गांव है, कहाँ? त्रिपुरा में। और यहाँ उनकी मुलाकात होती है हेमंत कुमार जमातिया से, जिन्हें उन्नीस सौ छियानवे में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से नवाजा जा चुका है। इसका अर्थ है बच्चों, ये हेमंत कुमार जमातिया जो हैं वह बहुत ही अच्छे गायक हैं। आगे लेखक बताते हैं ये कोकबारोक बोली में गाते हैं। अब ये कोकबारोक बोली जो है वह त्रिपुरा की कविलाई बोली है, जो कबीले लोग बोलते हैं, उस बोली में हेमंत कुमार जमातिया गाते हैं। अब हेमंत ने हरियार बंद संघर्ष का रास्ता छोड़कर चुनाव लड़ा और जिला परिषद के सदस्य बन गए थे। जिला परिषद ने लेखक के शूटिंग यूनिट के लिए एक भोज का आयोजन किया। एक छोटी सी पार्टी उन्होंने अरेंज की, जिसमें उन्हें सीधा साधा खाना परोसा गया। भोज के बाद लेखक ने हेमंत से गीत सुनाने का अनुरोध किया और उन्होंने लेखक को धरती पर बहती शक्तिशाली नदियों, ताजगी भरी हवाओं और शांति का एक गीत गाया। बॉलीवुड के सबसे मौलिक संगीतकारों में से एक एस डी बर्मन त्रिपुरा के ही थे। तो देखिए, उनके गीतों को सुनते सुनते लेखक ने हमें यह भी बता दिया कि एस डी बर्मन जो एक संगीतकार थे वह कहाँ के थे? त्रिपुरा के थे। टिलियामुरा शहर के वार्ड नंबर तीन में लेखक की मुलाकात एक और गायक मंजू ऋषिदास से हुई।
ऋषिदास मोचियों के एक समुदाय का नाम है, जो जूते बनाने के अलावा तबला और ढोल जैसे वाद्यों का निर्माण भी करते थे। किससे मुलाकात हुई बच्चों टिलियामुड़ा में लेखक की? तो मंजू ऋषिदास से। मंजू ऋषिदास भी एक गायक थे। इनसे मुलाकात हुई और इन्हें पता चला कि लेखक जो हैं वह मोची समुदाय से हैं। मोची जिसका काम होता है जूते चप्पल बनाना। तो ये जूते चप्पलों के अलावा तबला, ढोल जैसे वाद्य यंत्र भी बनाते थे। ऋषिदास रेडियो कलाकार होने के अतिरिक्त नगर पंचायत में अपने वार्ड का प्रतिनिधित्व भी करते थे। अब देखिए, एक गायक होने के साथ साथ वह नगर पंचायत के मेंबर भी थे। उन्होंने लेखक को दो गीत सुनाए जिनका लेखक ने शूटिंग किया। टिलियामुड़ा के बाद त्रिपुरा का हिंसाग्रस्त इलाका शुरू हुआ। हिंसाग्रस्त इलाका जहां आए दिन हिंसा होती रहती थी, तो ऐसे इलाकों का भी शुरुआत हुआ। लेखक वहां से सीआरपीएफ की हथियारबंद गाड़ी में मनु कस्बे की ओर चल पड़े। कि, किस कस्बे की ओर गए बच्चों लेखक? मनु कस्बे की ओर। किसके साथ गए? तो सीआरपीएफ के जवान, जो पुलिस के जवान थे उनके साथ गए, क्योंकि आसपास का जो इलाका था वह हिंसाग्रस्त था, यानी आए दिन वहां पर हिंसा होती रहती थी। मनु कस्बा मनु नदी के किनारे स्थित है। शाम के समय वे लोग मनु कस्बा पहुंचे। वे लोग उत्तरी त्रिपुरा जिले में पहुंच चुके थे। वहां लोकप्रिय घरेलू गतिविधियों में से एक है अगरबत्तियों के लिए बांस की पतली सीकें तैयार करना। जो अगरबत्ती हम पूजा पाठ में प्रयोग करते हैं, जब हम पूजा करते हैं तो अगरबत्ती जलाते हैं ना, उसकी जो पतली पतली सीकी तैयार होती है बच्चों, वो कहाँ होती है? वह मनु कस्बा में होती है। अगरबत्तियां बनाने के लिए उन्हें कर्नाटक और गुजरात भेजा जाता है। उन सीकियों को कहाँ भेजा जाता है? कर्नाटक और गुजरात राज्यों में। उत्तरी त्रिपुरा जिले का मुख्यालय कैलाश शहर है, जो बांग्लादेश की सीमा से करीब है। यहाँ के जिलाधिकारी से लेखक ने टीपीएस यानी टरू पोटैटो सीड्स, बच्चों ये टीपीएस जो है वह आलू का एक किस्म है, जिसके बारे में लेखक कहते हैं कि जो मात्र 100 ग्राम में ही एक हेक्टेयर की बुआई कर देता है, यानी 100 ग्राम बीज जो है वह पूरे एक हेक्टेयर में बुना जाता है। लेखक को बाद में उनाकोटी के बारे में पता चला। उनाकोटी शब्द का अर्थ तो आप लोग जान ही चुके हैं बच्चों। उनाकोटी शब्द का अर्थ होता है एक करोड़ से एक कम। तो लेखक कहते हैं कि उन्हें बाद में जाकर के उनाकोटी के बारे में पता चला, जो देश के सबसे बड़े तीर्थ स्थलों में से एक है।
यह कहाँ है बच्चों? त्रिपुरा में। कहते हैं लेखक कि उनाकोटी का अर्थ होता है एक करोड़ से कम। दंत कथा यानी पुरानी कथा जो लोगों के द्वारा सुनी गई हो। दंत कथा के अनुसार उनाकोटी में शिव की एक करोड़ से एक मूर्ति कम है। विद्वानों के अनुसार यह जगह दस वर्ग किलोमीटर इलाके से ज़्यादा में फैली हुई है। पहाड़ों को अंदर से काटकर मूर्तियों का निर्माण किया गया। एक विशाल चट्टान पर गंगा अवतरण की कथा को चित्रित किया गया। यानी गंगा अवतरण यानी गंगा के जो पृथ्वी पर अवतरण की कहानी है। कथा शब्द का अर्थ होता है बच्चों कहानी। तो गंगा माँ के पृथ्वी अवतरण की जो कहानी है वह एक बहुत बड़े चट्टान पर लिखा गया है, यानी चित्रित किया गया है, चित्र के माध्यम से बताया गया है। अब लेखक के मन में कई सवाल हैं। लेखक सोचते हैं कि इन आधार मूर्तियों का निर्माता कौन है, यह उन्हें अभी तक पता ही नहीं चला था। आदिवासियों के अनुसार इन मूर्तियों का निर्माता कल्लू कुम्हार था। अब देखिए कल्लू कुम्हार से संबंधित एक दंत कथा है। वह कथा इस प्रकार है। कल्लू पार्वती का एक बड़ा भक्त था और शिव पार्वती के साथ कैलाश जाना चाहता था। पार्वती के जोर देने पर शिव कल्लू को ले जाने के लिए तैयार हो गए, परंतु उन्होंने शर्त रखी कि एक रात में कल्लू कुम्हार को शिव की एक कोटि यानी एक करोड़, एक कोटि कहने का अर्थ होता है बच्चों एक करोड़ मूर्तियां बनानी होंगी। कल्लू रात भर काम करता रहा, परंतु सुबह से उसकी मूर्तियों की संख्या एक करोड़ से एक कम निकली। इस बात का बहाना बनाते हुए शिव ने कल्लू कुम्हार से अपना पीछा छुड़ा लिया और कैलाश चले गए। अब उन्होंने कल्लू कुम्हार को क्या कहा कि मैंने तो तुम्हें अपनी एक कोटि मूर्तियां बनाने कही थी, लेकिन तुमने मेरी एक कोटि में एक कम मूर्तियां बनाई हैं, इस वजह से तुम हमारे साथ कैलाश नहीं जा सकते। और उसे उन्होंने वहीं छोड़ दिया। अब लेखक बताते हैं कि इस जगह की शूटिंग करते हुए लेखक को चार बज गए। उनाकोटी में अंधेरा छा गया और बादल गरज गरज कर बरसने लगे। आज का गर्जन लेखक को तीन साल पहले वाले उनाकोटी के गर्जन का याद दिला गया। तो आज जो बिजली चमक रही थी, गरज रही थी, इससे लेखक को उन दिनों की याद आ गई जब वह उनाकोटी गए थे। तो बच्चों ये था कल्लू कुम्हार की उनाकोटी की कहानी। ये शीर्षक आपको कैसा लगा कमेंट करके बताना बिल्कुल ना भूलें। यदि आपका कोई प्रश्न और सुझाव हो तो उसे भी आप हमें कमेंट करके बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करें। मिलते हैं बच्चों इसी अध्याय के प्रश्न अभ्यास के साथ। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।